र को ल बोल देते, जैसे मुझे बोलना है राम और आप बोलते हैं लाम, अ र अ र अ र। आपका जो टंग है वो यहां से फिसल जाता है और वो यहां लगता है। आपका टंग लोकेशन सही जगह पे नहीं आ रहा है, तो सही जगह पर कैसे आएगा? जब मैं अपने टंग को बाहर निकालता हूं तो बहुत लोगों का जो टंग होता है वो चिपक के रहता है निचले पार्ट के साथ। तो यहां पर कुछ डॉक्टर या स्पीच थेरेपिस्ट आपको टंग का ऑपरेशन करने के लिए बोलते हैं, ऐसे बाहर निकालेंगे आपके गले में प्रेशर आएगा, प्रेशर बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। लेजी टंग यानी कि आलसी जुबान। अब ये आलसी जुबान क्या होता है?
मेरा नाम Ankush Pare है और मैं आज आपको।
आपकी जुबान, टंग, जीभ, इसमें कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे कि आपकी टंग वाइब्रेट नहीं करती है, या फिर आपकी टंग टाई है, या फिर आपकी टंग पतली है, मोटी है, छोटी है, लंबी है और आप उसके लिए काफी कंसर्न है जिससे आपका क्लैरिटी नहीं आता है, या फिर आप जब बात करते हैं आपके शब्दों में क्लैरिटी नहीं आती है। अगर आप इंटरनेट पर या यूट्यूब पर ऐसा कोई वीडियो सर्च कर रहे हैं जहां पर आपको सारे के सारे एक्सरसाइज शेयर की जाएगी, तो दोस्तों ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाला है। मैं इस वीडियो में जितने भी मुझे नॉलेज है टंग के रिगार्डिंग मैं आपके साथ सब कुछ शेयर करना चाहूंगा। दोस्तों मैं कोई स्पीच थेरेपिस्ट या डॉक्टर नहीं हूं, बट मेरे पास जितने भी सारे क्लाइंट्स आते हैं जिनको टंग वाइब्रेशन का या फिर उनको क्लैरिटी का प्रॉब्लम होता है, जो मैं एक्सरसाइज उनको सिखा रहा हूँ वही मैं एक्सरसाइज इस वीडियो में शेयर करना चाहूंगा। इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेंगे और अगर आपको कोई भी परेशानी आती है इस वीडियो के किसी भी एक्सरसाइज को करते हुए तो इस वीडियो को बार-बार देखिए और मेरे साथ इस वीडियो में प्रैक्टिस जरूर कीजिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं अपना पूरा चेहरा साथ में मेरी टंग प्रॉपरली स्क्रीन पर दिखाने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस टंग एक्सरसाइज को। टंग के साथ, आपके जुबान के साथ कोई भी एक्सरसाइज सिखाने से पहले आपको जानना चाहिए लेजी टंग के बारे में। लेजी टंग यानी कि आलसी जुबान। अब ये आलसी जुबान क्या होता है दोस्तों, ये कोई भी आपको नहीं सिखाएगा कि आपकी जुबान भी आलसी हो सकते हैं, क्योंकि सबको लगता है कि जुबान तो मोमेंटम करते रहती है। बट बहुत बार जब हम बात करते हैं हमारी जुबान, हमारी टंग बहुत ज्यादा आलसी, बहुत ज्यादा लेजी वे में मूवमेंट करती है, वो इतना स्लो मूवमेंट करती है कि आपका जो वे ऑफ स्पीकिंग होता है उससे काफी अफेक्ट होता है। आपका लेजी टंग, आलसी जुबान को कैसे ठीक करना चाहिए, तो देखिए जब आप अपने टंग का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत बार आपकी जो टंग है वो मुंह के अंदर बहुत ही कम रोटेट होती है, कम मोमेंटम होती है, और ये तब होता है जब आप उसको कम स्पेस देते हैं। अब आप उसको कम स्पेस कब देते हैं? जब आपका माउथ हल्का सा कम ओपन रहता है। अगर आप अपने माउथ को हल्का सा ज्यादा ओपन रखते हैं, इससे आपका टंग काफी जल्दी मोमेंटम कर सकता है। इसलिए हो सकता है कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है टंग के साथ, बट आपकी जुबान या आपका जो माउथ है उसके साथ जो स्पेस कम है उसके कारण ही आपका वाइब्रेशन नहीं हो रहा है, आपके अंदर क्लैरिटी नहीं आ रही। तो पहला सजेशन ये रहेगा कि टंग की एक्सरसाइज करने से भी पहले ये ट्राई कर लेना कि आप अपने हल्का सा माउथ को थोड़ा ज़्यादा ओपन करते समय अपने टंग को थोड़ा मोमेंटम से ट्राई करना, एंड you will see कि इससे आपको काफ़ी जल्दी रिजल्ट आ सकता है। ये था दोस्तों आपका पहला कंसेप्ट जहां पर मैंने आपको सिखाया है लेजी टंग के बारे में। अगर आपको लेजी टंग को इंप्रूव करना है तो आपको थोड़ा ज़्यादा माउथ ओपन करने के साथ, जैसे कि मैं अभी ओपन करने की कोशिश कर रहा हूं, आपको रीडिंग करना चाहिए। और अगर आप किसी से भी बात करते हैं, ये कोशिश करना है आपको कि आपके मुंह के अंदर जो आपकी टंग है वो मोमेंटम करते हुए बात होनी चाहिए। अगर आपकी टंग ऐसे मोमेंटम नहीं कर रहे हैं तो आपको कॉन्शियसली आपके टंग को मोमेंटम करना चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं आपके टंग वाइब्रेशन के साथ, जिसको मैं बोलूंगा र वाइब्रेशन भी। अब दोस्तों जो टंग वाइब्रेशन होता है वो नॉर्मली र वर्ड के साथ ही होता है। बहुत सारे लोगों का जो र वाइब्रेशन होता है वो नहीं होता है because of two reason. पहला, हो सकता है कि आपकी जो टंग है जिसमें आप वाइब्रेट करते हैं, बचपन से अभी तक आपने अपने टंग को कभी वाइब्रेट ही नहीं किया है, या किया है तो बहुत ही कम किया है। दोस्तों मैं जैसे गांव से आता हूं और हमारे गांव में या फिर किसी भी गांव में एक बच्चे जो होते हैं वो बच्चे बहुत सारे खेल खेलते हैं, जिसमें एक खेल होता है टंग वाइब्रेशन का भी, जिसमें हम जैसे ऑटो चलाते हैं उसकी आवाज निकालते हैं, जैसे कि शायद से मेरे लाइफ में मैंने बचपन में इस प्रैक्टिस को बहुत बार किया है और अगर आपने भी किया है तो आपके लाइफ में ये प्रॉब्लम शायद नहीं होगा। बट अगर आपको लगता है कि आपके लाइफ में ऐसा कोई एक्सरसाइज था ही नहीं या फिर आपको किसने बताया नहीं है, तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि आप अपने टंग को एक ऑटो की तरह चलाने की कोशिश करें, जहां पर आपका अल्टीमेट गोल ये होना चाहिए कि आपका जो ऑटो है वो बहुत देर तक चलना चाहिए, उसका इंजन बहुत देर तक चलना चाहिए। जैसे कि आपको अपने माउथ को ओपन करना है थोड़ा ज्यादा और हल्का सा उसको ज्यादा स्ट्रेच करना है। आपका जो टंग वाइब्रेट होगा वो किसी भी जगह पर हो सकता है, ऐसा नहीं है कि आपको आगे या पीछे रखना है। आपकी टंग जहां पे भी कंफर्टेबल है वही उसको रखना है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं, मेरी टंग कहीं पे भी वाइब्रेट हो सकती है तो मैं उसको वहीं पर रखूंगा जहां पर वो कंफर्टेबल बैठ सकती है। अब दोस्तों टंग जब वहां पर ऊपर आप रखते हैं तो उसको चिपका के नहीं रखना है, आपको टंग और आपके अपर जॉ के बीच में हल्का सा गैप रखना है, जैसे कि, और आपको करना है अब मेरी जो टंग है, आपको लग रहा है कि शायद यहाँ टच हो रही है, बट नहीं, मेरी टंग हल्का सा पीछे मुड़ जाती है। देखिए ऐसे पीछे की तरफ आती है और फिर वो वाइब्रेट होती है। तो इसमें आपको सबसे पहले अपने माउथ को ज्यादा ओपन करना है। याद रखिए, आप जितना ज्यादा अपने टंग को थोड़ा ज्यादा स्पेस देंगे उतना ज्यादा आपकी टंग वाइब्रेट करने वाली है। तो इसको कितनी बार प्रैक्टिस करना है दोस्तों? इसको आपको प्रैक्टिस करना चाहिए मैक्सिमम एक मिनट या फिर दो मिनट, और ज्यादा प्रैक्टिस करने से आपका टंग जो मसल है वो पेन करना स्टार्ट करता है। इसलिए जैसे कि अगर आपने अभी प्रैक्टिस किया वीडियो देखते समय, तो आप थोड़ी देर के बाद गाड़ी चलाते समय या आप कार में बैठे बैठे या फिर आप रोड पे चलते चलते आप कभी भी इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और जितनी ज्यादा आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे आपका टंग उतना ही वाइब्रेट होता है। अब द नेक्स्ट प्रॉब्लम, अगर आपकी टंग वाइब्रेट बिल्कुल भी नहीं हो रही है, इसका एक दूसरा रीजन हो सकता है आपका टंग का एक आ, क्या बोलते हैं उसको, आपका टंग का एक तरह से डिजाइन। अब जैसे कि मैं आपको मेरी टंग दिखाता हूं, यहां पर आप नोटिस करना मेरे टंग के साथ एक टिप है, एक ऐसा कोन है जिसके कारण मेरी टंग काफी वाइब्रेट जल्दी होती है। बट कुछ लोगों के साथ ये जो टिप होती है ये फ्लैट होती है। जैसे आपकी टंग फ्लैट हो जाएगी, वो जो वाइब्रेशन होता है आपके टंग के साथ वो बहुत ही कम हो जाता है। तो बहुत सारे लोगों का वाइब्रेशन नहीं होगा, जैसे कि वो र, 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 ऐसा कर सकते हैं। तो यहां पर मैं आपको सजेशन करना चाहूंगा कि आपका अगर वाइब्रेशन नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप उसमें अ वर्ड को ऐड कर दीजिए, जैसे कि अ र अ र अ र अ र अ र। और आप धीरे धीरे ये एक्सपीरियंस करेंगे कि आप अगर उसको हर दिन प्रैक्टिस करते हैं तो कम से कम 15, 20 या 25 दिन के बाद आपका टंग काफी अच्छे से वाइब्रेट करेगा। टंग वाइब्रेट करना एक कंसिस्टेंसी का प्रैक्टिस है, इसमें आपको टाइम लगने वाला है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप उसको कम से कम एक महीना या दो महीना प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी टंग वाइब्रेट होना शुरू हो जाती है। तो दोस्तों ये था आपके लिए बहुत ही बेसिक सा टंग वाइब्रेशन का प्रैक्टिस। अब दोस्तों मैं बात करना चाहूंगा कि इसके अलावा अगर आपके वर्ड्स क्लियर नहीं आते हैं, जैसे कि आप र को ल बोल देते, जैसे मुझे बोलना है राम और आप बोलते हैं लाम, तो इस तरह के वर्ड्स को आपको कैसे क्लियर बोलना चाहिए। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनका जो टंग है वो सही जगह पर नहीं लग पाता है, इसलिए र का ल बन जाता है। अब दोस्तों ये प्रॉब्लम क्या होती है, चले देखते हैं। जैसे कि आपका अपर जॉ है, अपर जॉ का मतलब आपका तालू, ठीक है। यहां पर मेरा र वाइब्रेट होगा, जैसे कि मैं बोलूंगा र, तो यहाँ पे मेरी टंग र वाइब्रेट होगी। तो अगर मुझे बोलना है राम, तो मैं नॉर्मली कैसे बोलता हूं उसको, राम। यहां पे क्या हुआ, मेरा लोकेशन सही गया और मैंने वाइब्रेशन भी सही जगह पे किया। बट बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनका जो टंग है वो यहाँ पे ना लगते हुए हल्का सा आगे की तरफ जाता है, जहां पर आप उसको रा को लाम बोलते हैं। अब जैसे कि दोस्तों अगर आपको बोलना है वर्ड लाम, तो आपकी जो टंग है वो दांत के पीछे लग जाती है, लाम। बट अगर आपको बोलना है राम, तो आपकी टंग यहां लगती है, राम। तो अगर आपको क्लैरिटी के साथ प्रॉब्लम हो रहा है तो आपका जो टंग है वो यहां से फिसल जाता है और वो यहां लगता है। और ये इसलिए होता है क्योंकि आपके जो टंग के साथ जो आपका कोन होता है या आपका जो टिप होता है टंग का, ये फ्लैट होने के कारण आपका टंग वहां से फिसल जाता है। और कुछ लोगों का तो आपका टंग मुंह से बाहर भी चला आ सकता है, जैसे कि आप इस तरह से कुछ बोल सकते हैं। तो यहां पर अगर आपका क्लैरिटी का प्रॉब्लम है या फिर आपकी टंग अगर स्लीप हो रही है तो वहां पर प्रॉब्लम होता है आपके लोकेशन का। आपका टंग लोकेशन सही जगह पे नहीं आ रहा है तो सही जगह पर कैसे आएगा? एग्जाम्पल दे रहा हूं, राम बोलने के लिए आपको कॉन्शियसली ट्राई करना है कि आपकी टंग आगे ना लगते हुए वही लोकेशन पर लगे जहां पर र वाइब्रेट होता है, जैसे कि राम। अगर मैं उसको हल्का भी आगे लेके जाऊंगा तो राम का बनेगा लाम, क्योंकि मेरा टंग गलत जगह पे लग रहा है। वैसे दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग काम को ताम बोल सकते हैं, जैसे कि आपका का है तो आपका अगर गलती से टंग दांत के पीछे लगता है तो आपका का का बनता है ताम। आप नोटिस करना, गलत जगह पर टंग लगने के कारण आपका वर्ड में क्लैरिटी चेंज हो जाता है। तो अगर आपको क्लैरिटी का प्रॉब्लम है तो आपको टंग लोकेशन सही जगह पर रखना पड़ेगा। और मोस्टली लोगों का प्रॉब्लम यही होता है कि आपका टंग सही जगह पर जब नहीं लगता है तभी आपको आपके वर्ड्स लोगों को क्लियर सुनाई नहीं देते हैं। तो करना क्या है? करना बहुत ही सिंपल है। आपके जितने भी वर्ड में आपको क्लैरिटी नहीं आती है उन वर्ड्स को आपको एक बार रिपीट बोलना चाहिए और देखना है कानों के साथ कि उसका क्लैरिटी सही है या मैं गलत बोल रहा हूं। जैसे कि अगर आपको बोलना था राम, आपने बोला लाम, मतलब आपको रा बोलने के लिए आपका टंग सही जगह पर होना चाहिए। आपको अगर बोलना है टमाटर, बट कुछ लोग बोलते हैं टमाटर, हो सकता है आपका ट यहां लगता है बट आप लगा रहे टंग यहां पे। तो यहां पर जो सेकंड पॉइंट आता है वो होता है आपके टंग स्लिप का, कि आपकी शायद टंग स्लिप हो सकती है कहीं और और इसके कारण आपका प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसका सॉल्यूशन क्या है दोस्तों? इसका सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल है। आप अपने माउथ को हल्का सा ज्यादा ओपन करेंगे और ये कोशिश करेंगे कि आप अपने टंग को सही जगह पर रखने की ट्राई करें, जिसमें आपको फाउंडेशन काफ़ी हेल्प कर सकता है। अगर आपको फाउंडेशन नहीं पता है कैसे करना है तो हमारे बहुत सारे वीडियोस है या फिर मेरा बुक है, आप उस बुक से भी रेफर कर सकते हैं आपको फाउंडेशन कैसे चेक करना होता है। तो दोस्तों ये था आपकी क्लैरिटी के साथ मेरा सजेशन कि आपको सही लोकेशन को आइडेंटिफाई करना चाहिए। अब हम बात करते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में जो आपको हेल्प कर सकता है रिगार्डिंग योर टंग, जुबान या फिर जीभ। अब मैं आपको कुछ एक्सरसाइज सिखाने वाला हूँ रिगार्डिंग टंग, और ये एक्सरसाइज जब आप करते हैं आपकी टंग काफी स्मूथ, काफी इफिशिएंट, काफी इफेक्टिव काम करना शुरू कर देती है। और एंड में मैं आप सबको एक समरी बताऊंगा कि आपको क्या-क्या प्रैक्टिस करनी है, कैसे कैसे प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है बट इसके साथ जो कंटेंट आपको मिल रहा है उसमें आपको समझ तो आ रहा है, बट इतना सारा कंटेंट मिलने के बाद भी वो कंफ्यूजन हो सकता है। इसलिए पहले हम टंग एक्सरसाइज सीखेंगे और उसके बाद एंड में मैं आपको सिखाऊंगा इसका समरी कि कैसे क्या कब करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं टंग एक्सरसाइज के बारे में। दोस्तों टंग एक्सरसाइज करते समय आपकी जो टंग है, आपकी जो जुबान है, वो आपको मुंह से बाहर निकालनी पड़ेगी। अब जैसे कि आपकी टंग मुंह से बाहर निकलती है तो वहां पर सबसे बेसिक रूल ये आता है कि आपकी जुबान, आपकी टंग आपके लिप्स को बिल्कुल भी टच नहीं होनी चाहिए। अगर वो टच हो रही है मतलब आपकी टंग आपके कंट्रोल में नहीं है। जैसे कि ये जो मैंने टंग बाहर निकाला दोस्तों, इसमें मेरा जो टंग है वो कहीं पे भी लिप्स को टच नहीं हो रहा है। और जो आप टंग को बाहर निकालते हैं, ये मेक श्योर करना कि आपकी टंग बाहर निकालते समय आपको बिल्कुल भी गले में प्रेशर नहीं होना चाहिए। आप में से कुछ लोग अगर इसको ऐसे बाहर निकालेंगे आपके गले में प्रेशर आएगा, प्रेशर बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट क्या था, आपके टंग को आपको स्ट्रेट बाहर निकालना है। ये बाहर निकालने के बाद आपको तीन लेवल की एक्सरसाइज करनी है। सबसे पहले एक्सरसाइज आपको करनी है वो है आपके टंग को left middle right middle left middle right इस तरह से मूवमेंट करना है। जैसे कि आपकी टंग अगर आपने स्ट्रेट बाहर निकाली है तो आपकी टंग जाएगी लेफ्ट साइड में, फिर मिडल आएगी, फिर राइट साइड में, फिर मिडल आएगी, फिर लेफ्ट साइड में, मिडल राइट साइड। मैं आपको करके दिखाता हूं और आप भी मेरे साथ कर सकते हैं। देखिए ये करते समय आपकी टंग आपके दांत के ऊपर रिलैक्स कर सकती है, वो चलेगा, बट आपकी टंग लिप्स को टच बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। साथ में इसका स्पीड बहुत ही स्लो होना चाहिए, बहुत फास्ट इसको नहीं करना है। सेकंड एक्सरसाइज, आपके टंग को आपको स्ट्रेट बाहर निकालना है और इस बार आपके टंग को आपको रोल करना है अप साइड और फिर डाउन साइड। कैसे करना है चले देखते हैं। ये आपको करना चाहिए five to six times. Third है दोस्तों आपका टंग को इन आउट करना। जैसे कि मैं अपने टंग को फुल्ली आउट करता हूं और इन करता हूं। ये तो दोस्तों आपके तीन एक्सरसाइज रिगार्डिंग द टंग. अगर आपको इस टंग एक्सरसाइज को करना है तो इसको आपको मैक्सिमम फाइव या फिर सिक्स टाइम ही करना है। जैसे कि आपने किया left middle right middle, this is a one, left middle right middle, this is a second. ऐसे आपको पांच या फिर छह करना है, same with the up down and in out. ये थे दोस्तों आपके टंग एक्सरसाइज। अब हम आगे बढ़ते हैं कि आपको रीडिंग कैसे करनी है फॉर योर टंग, और इसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा इसका समरी कि आपको क्या-क्या एक्सरसाइज करना है। अगर आपको टंग के रिगार्डिंग कोई भी रीडिंग करनी है तो आपके लिए बेस्ट रीडिंग हो सकती है संस्कृत वर्ड की रीडिंग। संस्कृत के वर्ड काफी लेंदी होते हैं और उसको बोलने के लिए आपका टंग काफी यूज हो सकता है। तो अगर आपको संस्कृत पढ़ना आती है, मैं आपको स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा कि आप संस्कृत के वर्ड पढ़ना स्टार्ट करो, थोड़ा सा लाउड बोलो और कोशिश करो कि आपका टंग उसमें काफी ज्यादा पार्टिसिपेट करे। अगर आपको संस्कृत जल्दी नहीं समझ में आती है बट आपको कोई मंत्र पता है तो मंत्र को भी आप रिपीट कर सकते हो टंग मोमेंटम के साथ। अगर आपको संस्कृत पढ़ना बिल्कुल भी नहीं आता है तो आपका जो लोकल लैंग्वेज है या जिस लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल है, अपार्ट फ्रॉम इंग्लिश, इंग्लिश को बिल्कुल यूज मत करना इसमें, आपको अपने टंग को थोड़ा मोमेंटम के साथ बोलने की कोशिश करनी है, जिससे आपके टंग को काफी एक्सरसाइज हो जाती है बात करते करते। तो ये था दोस्तों आपके लिए second exercise for the tongue. अब बात करते हैं इस वीडियो के समरी के। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपकी टंग एक मसल है और इस मसल को अगर आप ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी मसल पेन होती है, जैसे कि आप वर्कआउट करने के बाद आपका बॉडी पेन होता है, सेम यहाँ पे भी हो सकता है। इसलिए ज्यादा प्रैक्टिस नहीं करना है, मैक्सिमम दो मिनट का कोई भी एक्सरसाइज करना है रीडिंग को छोड़ के। रीडिंग आप ज्यादा कर सकते हैं बट बाकी एक्सरसाइज आपको दो मिनट ही करना है। दो मिनट का एक्सरसाइज होने के बाद आप उसको आधे या एक घंटे के बाद वापस से रिपीट कर सकते हैं। आप उसको रिपीटेशन कितनी भी बार कर सकते हैं बट एक बार में आपको मैक्सिमम दो मिनट का ही रीडिंग करना, सॉरी दो मिनट का प्रैक्टिस करना चाहिए। दूसरी बात दोस्तों, टंग एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करते समय जो रिजल्ट है वो बहुत जल्दी नहीं आता है क्योंकि इट्स अ फिजिकल एक्सरसाइज। जैसे अगर आप वर्कआउट करने जाते हैं, आपकी बॉडी आपको एक दिन में नहीं दिखती है, आपको कम से कम कुछ और मेहनत करनी पड़ती है। सेम आपके टंग के साथ होगा, जब आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको कम से कम पेशेंस के साथ उसको एक महीना प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तब जाकर आपको उसका सही रिजल्ट मिल जाता है। हो सकता है एक महीना या फिर उससे भी ज्यादा। थर्ड, जब आप कोई भी टंग एक्सरसाइज करते हैं आपका माउथ ओपन रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने माउथ को छोटा ओपन रखते हैं तो उससे आपको फायदा नहीं होगा, इसलिए माउथ को थोड़ा सा अच्छे से ओपन करने के साथ प्रैक्टिस करेंगे, आपको जल्दी रिजल्ट मिलेगा। नाउ द फोर्थ पॉइंट, जब आप प्रैक्टिस करते तो सीक्वेंस क्या होना चाहिए? तो सबसे पहला सीक्वेंस होना चाहिए आपका टंग वाइब्रेशन के साथ। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि आपको ऑटो चलाना है, तो इमेजिन करते हैं हम ऑटो चला रहे हैं र वाइब्रेशन के साथ, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, टंग को वाइब्रेट करेंगे जिसमें आपको र को बोलना है, जैसे कि ये अगर आप एक बार करते उसको बार बार करेंगे कम से कम पांच या फिर दस बार। अगर आपको ये नहीं हो रहा है आपसे तो आप उसमें अ ऐड कर दीजिए और वापस से और अगर आपसे इतना भी वाइब्रेट नहीं हो रहा है तो जितना भी आपसे वाइब्रेट हो सकता है और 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 आप करते रहिए। आपको इसको मैक्सिमम टेन टाइम्स करना है और आप उसको रिपीट कर सकते हैं जब चाहे तब, बट आधे या एक घंटे के बाद। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं सेकंड एक्सरसाइज, जिसमें आपको करना है टंग की एक्सरसाइज को, जैसे मैं आपको करके दिखाया था, टंग आपको स्ट्रेट बाहर निकालनी है, ऐसे left right up down in out को आपको प्रैक्टिस करना है। ये आपको करना चाहिए पांच बार, पांच बार, पांच बार। इसके बाद आपको करना चाहिए रीडिंग की प्रैक्टिस। रीडिंग के लिए मैंने आपको रिकमेंड किया है संस्कृत का श्लोक या फिर संस्कृत वर्ड को आपको पढ़ना है। अगर आपको नहीं आता है तो आप नॉर्मल किसी भी लैंग्वेज को पढ़ सकते हैं, इंग्लिश को छोड़ के। ये एक्सरसाइज करते समय आपको कम से कम 20, 25 या 30 दिन का आपको टाइम देना पड़ेगा, जिसमें आपको रिजल्ट काफी अच्छा आता है। अब दोस्तों आपके काम की बात, अगर आप में से किसी का भी टंग टाई है, अब दोस्तों टंग टाई का मतलब क्या होता है, देखिए जब मैं अपने टंग को बाहर निकालता हूं तो बहुत लोगों का जो टंग होता है वो चिपक के रहता है निचले पार्ट के साथ। तो यहां पर कुछ डॉक्टर या स्पीच थेरेपिस्ट आपको टंग का ऑपरेशन करने के लिए बोलते हैं। मैं ऐसा आपको कोई भी ऑपरेशन करने के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, मुझे उसमें कोई एक्सपीरियंस तो नहीं है, बट जितने भी क्लाइंट हमारे बैचेस में हमारी ट्रेनिंग में आते हैं उनका टंग चाहे छोटा हो या मोटा हो या पतला हो या कैसा भी हो, उनको हम ऐसा कोई भी ऑपरेशन सजेस्ट नहीं करते हैं और उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। बट अगर आपके टंग में एक्चुअली कुछ बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम है फिजिकल, तो ही आपको ऐसा डिसीजन लेना चाहिए। अदरवाइज stammering के लिए कोई भी ऑपरेशन नहीं करना चाहिए, ना ही गले का, ना आपके टंग का, ना आपके खून में आपको कुछ टेस्ट करना है, कुछ भी नहीं करना है। बस ये आपकी आदत है बोलने की। अगर आपकी टंग में अगर कोन नहीं है, जैसे कि कि मेरा टंग काफी स्मूथ है या फिर मैं ये इस मेरे टंग में एक कोन शेप आ गया है जो बचपन से होता है। बट अगर आपके टंग में ऐसा कोन शेप नहीं है, आपका टंग आगे से फ्लैट है, तो भी कोई बड़ी बात नहीं है। आपको बस आपका लोकेशन, जो टंग लोकेशन है वर्ड को बोलते समय, वो सही जगह पर रखना है। इसके अलावा दोस्तों जब आप बात करेंगे, आप अपने लेजी टंग के साथ उसको हल्का सा एक्टिव करते हुए, माउथ को थोड़ा सा ज्यादा ओपन करते हुए अगर आप बात करेंगे, इससे आपको काफी फायदा होता है। एक और एक्सरसाइज जो बाकी रह गई है मुझसे बताते बताते, वो है आपके पेंसिल के साथ। आपको सिंपली अपने पेंसिल को अपने लिप्स के बीच में रखना है और अपने लिप्स के बीच में रखने के बाद आपकी जो टंग है, आपकी जो जुबान है, आपको उसको इसके बाहर रखना है। अब बाहर का मतलब ये नहीं कि आपको बाहर निकालना है, आपको उसको हल्का सा यहाँ पर रखना है ताकि आपकी टंग हमेशा ऊपर की तरफ रहे। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं वन सेकेंड आपको दिखाना चाहूंगा। इमेजिन करना है कि मैं अपने लिप्स को क्लोज कर रहा हूं और मेरा पोजीशन टंग के साथ कैसा होगा। ओके, और ये जो टंग है वो आपको बाहर नहीं निकालनी है, आपको अपने टंग को अंदर ही रखना है और आपको वर्ड्स को बोलने की प्रैक्टिस करनी है। जैसे कि
हेलो अंकुश पर मेरा नाम Ankush Pare है और मैं आज आपको बताना चाहूँगा कि आप कैसे अपने शरीर को ओवरकम कर सकते हैं।
Now here you will understand कि जब आप अपने टंग को मूवमेंट के साथ ट्राई करते हैं, जहां पर आप उसको बहुत सारा ऑब्स्टेकल दे रहे हैं कि आप अपनी टंग को ना मूवमेंट करें, बट फिर भी आपकी टंग जब मूवमेंट करती है, ये काफी अच्छा एक्सरसाइज, इससे आपके वर्ड काफी क्लियर निकलते हैं। अगर आपके पास पेंसिल नहीं है तो आप दोस्तों पेन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट पेन का जो साइज है वो थोड़ा सा बड़ा होने के कारण ये आपको अच्छा रिजल्ट नहीं देगी, इसलिए अगर हो सके तो आपके पास पेंसिल या उससे थोड़ा बड़ा पेन होगा तो भी चलेगा। ऐसे आपको पकड़ना है और इसके साथ आपको बात करनी चाहिए। ये था आपके लिए एक छोटा सा सजेशन जो मैं इस वीडियो में भूल गया था, बट मैं इसको इस वीडियो में ऐड कर दूंगा। तो आपका जो प्रैक्टिस होगा इस वीडियो के साथ, apart from all the practice reading के बाद आप इसको कर सकते हैं, इससे आपको काफी अच्छा बेनिफिट होगा। तो I think I hope मुझे जितना भी नॉलेज था, मुझे वैसे बहुत ज्यादा नॉलेज इसके अलावा भी, बट जितना मुझसे हो सकता था मैंने इसमें इस वीडियो में आपको सब कुछ बताने की कोशिश की है। दोस्तों अगर आपको stammering का प्रॉब्लम है, आप इसको ठीक करना चाहते हैं, आप बहुत टाइम से हमें फॉलो कर रहे हैं, या फिर आपको लगता है कि मुझे इसको जल्दी से जल्दी ठीक करना है, तो मैं आप सभी को स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूं कि आप हमारा ट्रेनिंग जरूर ज्वाइन कीजिए, जिसमें आपका टाइम बचेगा, रिजल्ट बहुत जल्दी आएगा, आपको ऐसे बहुत सारे नॉलेजेबल टिप्स मिलने वाले हैं जो शायद आपको कोई भी नहीं बताएगा हमारे ट्रेनिंग के अलावा। हमारे पास एक प्रॉपर सपोर्ट टीम है जो आपका प्रैक्टिस लेगी, मैं आपको सिखाता हूँ, टीम आपकी प्रैक्टिस लेती है। हमारे पास एक प्रॉपर सपोर्ट होता है, हमारे पास एक प्रॉपर ग्रुप है जहां पर आपको 28 डेज के अंदर काफी अच्छे से रिजल्ट आ जाता है। तो आप अपना टाइम वेस्ट ज्यादा मत कीजिए, आप ट्रेनिंग को ज्वाइन कीजिए, जिससे आपको काफी फायदा हो सकता है। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर आपको वीडियो में कुछ भी सजेशन है, आपको लगता है कि मैं इस वीडियो पर भी बात करूं तो मुझे सजेशन में बताइए। वीडियो आपको अगर अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों सारे के सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे रिगार्डिंग ट्रेनिंग या वर्कशॉप। दोस्तों ट्रेनिंग के रिगार्डिंग, वर्कशॉप के रिगार्डिंग हमारे free courses, paid courses, training, appointment या फिर फ्री एप्लीकेशन के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी लिंक चाहिए वो सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, या फिर आपके स्क्रीन पर एक नंबर आ रहा होगा वहां पर आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारी टीम आपको हेल्प कर सकती है। दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो को देखने के लिए thank you so much और मिलते हैं ऐसे नए अच्छे और मोटिवेशनल वीडियो के साथ। Thanks for watching.